नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। Sandeshkhali कांड की जांच से जुड़ी इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि मुख्य आरोपी शेख शाहजहां पर अब CBI का शिकंजा और भी ज्यादा कसता हुआ नजर आ रहा है। दरअसल CBI ने FIR में हत्या की कोशिश की धारा को जोड़ दिया है, यानी कि अब शेख शाहजहां पर अटेम्प्ट टू मर्डर का भी केस CBI ने दायर कर दिया है। दरअसल वहीं दूसरी ओर देखने को मिल रहा है कि Sandeshkhali में केंद्रीय जांच एजेंसी की कार्रवाई भी लगातार तेजी के साथ आगे बढ़ रही है। अब इस मामले को लेकर के पश्चिम बंगाल के बीजेपी अध्यक्ष sukanta majumdar ने न सिर्फ Mamata Banerjee पर जोरदार तरीके से हमला बोला है, बल्कि शेख शाहजहां पर भी जोरदार निशाना साधा। उन्होंने कहा कि भारत में कानून और व्यवस्था अभी भी बरकरार है, ED सभी को पकड़ लेगी। जिन लोगों ने शेख शाहजहां और Mamata Banerjee के इशारे पर ED पर हमला किया, इन तमाम लोगों की गिरफ्तारी निश्चित है। ये ED पर नहीं बल्कि भारत के संविधान पर हमला किया गया है। सुनिए sukanta majumdar क्या कह रहे हैं।
नहीं नहीं, वो तो ED एक एक को पकड़ेगा ना। जिन लोगों ने शेख शाहजहां की कहने पर और Mamata Banerjee के इशारे पर जिन लोगों ने ED के ऊपर हमला किया था, ये तो ED के ऊपर हमला नहीं है, ये भारत के कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर हमला है, हमारे संविधान के ऊपर हमला है। तो उनको उचित शिक्षा देनी चाहिए। भारत में न्याय है, भारत में कानून व्यवस्था है, ये तो उनको पता चलना चाहिए।
आपको बता दें कि इस मामले को लेकर के शेख शाहजहां की जहां अभी वो ED की कस्टडी में है, तो वहीं दूसरी ओर फॉरेंसिक की टीम और ED से लेकर के CBI, यानी कि ये दोनों जांच एजेंसियां लगातार शेख शाहजहां के घर पर जा रही है, छापेमारी कर रही है। बता दें कि ये टीम कल भी गई थी और आज भी शेख शाहजहां के आवास पर गई है, जहां से सबूत कलेक्ट किए जा रहे हैं। बता दें दरअसल पश्चिम बंगाल के Sandeshkhali में हुई हिंसा की जांच CBI के हाथों में है। केंद्रीय जांच एजेंसी ने आरोपी शाहजहां शेख पर धीरे-धीरे शिकंजा कसना भी शुरू कर दिया है और इसी कड़ी में अब टीएमसी से निलंबित शाहजहां के खिलाफ दर्ज FIR में CBI ने हत्या की कोशिश की धारा जोड़ दी है। वर्तमान में शाहजहां शेख CBI की कस्टडी में है, जहां उससे इस हिंसा से जुड़े मामले की पूछताछ जारी है। दरअसल ED के अधिकारी जनवरी में जब शाहजहां शेख के यहां पर छापेमारी करने के लिए गए थे, तब उनके समर्थक ने ED की टीम पर हमला बोल दिया था। अधिकारियों की गाड़ी पर भी हमला किया गया था। लगभग दो महीने तक गिरफ्त से दूर रहने वाले शाहजहां शेख को 29 फरवरी को गिरफ्तार किया गया था। शुरुआत में आरोपी की कस्टडी पश्चिम बंगाल पुलिस के पास थी, हालांकि फिर अदालत के निर्देश के बाद उसे CBI को सौंप दिया गया। बता दें कि Sandeshkhali में न सिर्फ ED की टीम पर हमला हुआ था उस दिन, बल्कि वहां पर जो मीडिया कवर करने के लिए गई थी इस पूरे इंसिडेंट्स को, उनके ऊपर भी हमला किया जाता है। अब इसको लेकर के बीजेपी कई बार आवाज उठा चुकी है और उन्होंने कहा था कि ये शाहजहां शेख के समर्थक तो थे ही, लेकिन इसके अलावा वहां पर गुंडे भी थे जिनको उकसाया गया था शेख शाहजहां के द्वारा ही, ताकि उनके द्वारा ED पर हमला किया जाए। बता दें कि वर्तमान में ED अधिकारियों से मारपीट मामले में शाहजहां शेख 10 मार्च तक के लिए CBI की कस्टडी में है और इस मामले में CBI ने सीआरपीसी 161 के तहत ED अफसरों के बयान भी दर्ज किए हैं। इसमें वो अधिकारी शामिल हैं जिनके ऊपर शाहजहां के यहां छापेमारी के दौरान हमला हुआ था। ED के सूत्रों का कहना है कि वो अब जांच से संतुष्ट है। CBI अब अन्य मामलों में तफ्तीश कर रही है। जल्द ही पीडीएस स्कैम और शेख शाहजहां के लैंड स्कैम मामले में खुलासा भी होगा। आपको बता दें कि CBI फिलहाल शाहजहां शेख की पूरी क्रिमिनल हिस्ट्री को खंगाल रही है। वहीं ED इस पूरे मामले में फाइनेंशियल चेन पर भी काम कर रही है। CBI की टीम शाहजहां शेख के घर पर फॉरेंसिक एक्सपर्ट की टीम के साथ भी गई थी। टीम ने कई सारे दस्तावेज और सबूत इकट्ठे किए हैं। CBI ने FIR में हत्या की कोशिश की धारा यानी कि आईपीसी 307 भी जोड़ी है। इस तरह CBI धीरे धीरे शाहजहां पर शिकंजा कसती चली जा रही है। बता दें कि Sandeshkhali में शाहजहां और उसके दो साथियों शिबू हजारा और उत्तम सरदार पर भी आरोप है कि वे महिलाओं का लंबे समय से गैंगरेप कर रहे थे। इस केस में शिबू हजारा और उत्तम सरदार समेत 18 लोगों को पुलिस पहले ही गिरफ्तार कर चुकी है। बता दें कि शाहजहां टीएमसी का डिस्ट्रिक्ट लेवल का नेता है। राशन घोटाले में ED ने 5 जनवरी को उसके घर पर रेड की थी। तब उसके 200 से ज्यादा सपोर्टर्स ने टीम पर अटैक कर दिया था। अफसरों को जान बचा करके वहां से भागना पड़ा था। तभी से लगातार शाहजहां शेख फरार चल रहा था और इस पूरे मामले को लेकर के उंगलियां ममता सरकार पर भी उठी थी, बंगाल पुलिस पर भी उठी कि कहीं ना कहीं ममता सरकार के द्वारा शाहजहां शेख को प्रोटेक्शन दिया जा रहा है और उसकी गतिविधियों को नियंत्रण में नहीं किया जा रहा है, जिसकी वजह से वो फरार चल रहा है। बता दें कि राज्य सरकार ने शाहजहां को CBI को सौंपने के हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ मंगलवार शाम को Supreme Court में एक याचिका भी लगाई थी, जिस पर बुधवार सुबह 11 बजे सुनवाई हुई थी। Supreme Court ने फौरन सुनवाई से इनकार कर दिया था। Supreme Court के जस्टिस संजीव खन्ना ने बंगाल सरकार से कहा कि आपके एप्लीकेशन सीजेआई को भेज रहे हैं और वे ही याचिका की लिस्टिंग पर फैसला लेंगे। बता दें कि बंगाल सरकार ED टीम पर हमले की जांच CBI से कराने पर रोक की मांग कर रही है। बंगाल सरकार ने याचिका में कहा था कि इस मामले की जांच एसआईटी की टीम कर रही है, पुलिस पर बेबुनियाद आरोप लगाए जा रहे हैं। वहीं calcutta high court के आदेश के बाद भी 5 मार्च को शाहजहां शेख की कस्टडी CBI को नहीं मिली थी और हाईकोर्ट ने राज्य सरकार को शाम साढ़े चार बजे तक शाहजहां शेख को CBI को हैंडओवर करने के आदेश दिए थे और शाम चार बज के चालीस मिनट पर CBI की टीम उसे लेने के लिए भवानी भवन पुलिस हेडक्वार्टर पहुंची थी। तब पुलिस ने कहा था कि मामला अभी भी Supreme Court में है, इसलिए शाहजहां को सौंप नहीं सकते। केंद्रीय जांच एजेंसी की टीम बंगाल पुलिस हेडक्वार्टर में दो घंटे तक इंतजार करने के बाद खाली हाथ लौट गई थी और बुधवार को हाईकोर्ट ने मामले में दोबारा दखल दी। कोर्ट ने कहा कि शाम चार पंद्रह बजे तक शाहजहां शेख की कस्टडी CBI को दे दी जाए, जिसके बाद देखने को मिला कि कोर्ट के दखल देने के बाद जो बंगाल की पुलिस है वो शाहजहां शेख को कस्टडी में हैंडओवर करती है CBI की, जिसके बाद फिलहाल 10 मार्च तक के लिए शाहजहां शेख CBI की कस्टडी में है और इस पूरे मामले को लेकर के बाकायदा CBI की टीम की ओर से पूछताछ की जा रही है। लेकिन इस बीच कई सारी महिलाएं सामने आई हैं Sandeshkhali से, जिन्होंने कई सारे टीवी चैनल्स में इंटरव्यू दिए हैं। जब जो मीडिया रिपोर्टर्स हैं उनके यहाँ पर पहुंचे तो उनमें से महिलाओं ने बताया, उन जगहों को भी चिन्हित किया कि कैसे यहाँ से महिलाओं को उठा लिया जाता था और शाहजहां शेख के ठिकानों पर ले जाया जाता था और वहां पर उन महिलाओं के साथ बदसलूकी की जाती थी। हालांकि इस पूरे मामले को लेकर के बीजेपी जहां एक और धरना प्रदर्शन कर रही थी, तो वहीं महिला आयोग की अध्यक्ष रेखा शर्मा भी उन महिलाओं से मुलाकात करने के लिए Sandeshkhali पहुंची थी। हालांकि पूरी मीडिया इस मामले को उठा रही है, इसी के साथ ही बीजेपी इस मामले पर सवाल पूछ रही है। लेकिन अभी तक Mamata Banerjee, जो कि खुद राज्य की एक महिला सीएम है, उन्होंने इस मामले को लेकर के खुल के बात नहीं कही है। और वहीं दूसरी ओर अगर हम इंडिया अलायंस की बात करें, जो कि आ, किसी अन्य राज्य में महिलाओं के साथ कोई बदसलूकी होती है तो उस पर तो आवाज उठाते हुए नजर आते हैं, लेकिन फिलहाल वो Sandeshkhali की घटनाओं पर बिल्कुल खामोश हैं। हालांकि जो कांग्रेस के ही नेता हैं अधीर रंजन चौधरी बंगाल में, उन्होंने कई दफा ममता सरकार को घेरा है, इस पूरे मामले को लेकर के उनसे आज सवाल भी उठाया है। साथ ही उन्होंने ये तक कह दिया कि बंगाल की ऐसी स्थिति हो चुकी है कि यहां पर अब राष्ट्रपति शासन लागू कर देना चाहिए। लेकिन कांग्रेस के ही दिग्गज नेता rahul gandhi इस मामले पर खामोश हैं। यूं तो उनका कहना यह है कि वो मोहब्बत की दुकान खोल रहे हैं, लेकिन फिलहाल इस मामले को लेकर के कोई प्रतिक्रिया rahul gandhi की ओर से नहीं आ रही है। फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के आपकी क्या राय है, हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।